यूपी में कॉंग्रेस पार्टी अपना सियासी बनवास खत्म करने की कोशिश में जुची है लेकिन कॉंग्रेस पार्टी का दुख खत्म होता नजर नहीं आ रहा उसके साथ ही उसके अर्मानों पर पारी फेरने में लगे हैं लोगसब चुनाब में सपा और कॉंग्रेस ने एक साथ वीजेपी के खिलाफ होंकार भरी थी यूपी में वीजेपी को कड़ी टकर दे कर दो लड़कों की जोड़ी ने अपना लुहाब मनवाया था लेकिन अब उपचुनाब आते आते जोड़ी विखरने की कगार पर है सीट शेरिंग को लेकर कॉंग्रेसर सपा की बीच की खाई और भी ज़्यादा बढ़ गई है सपा ने कॉंग्रेस को दो सीटों पर चुनाब लड़ने का ओफर दिया था जिसे कॉंग्रेस ने ठुगरा दिया अब सपा अध्यक्ष ऑखिलेश यादव ने कहा कि सपा के सिंबल पर ही चुनाब लड़ा जाएगा सोशल मीडिया साइट एक्सपर अखिलेश यादव ने ज़ौनकारी दी अग्रेश ने अक्सपर लिखा बाद सीट की नहीं बलकी जीत की है इस रणनीती के तैत इंडिया गठबंदन के सयोक्त प्रत्याशी सभी नौ सीटों पर समाजवादी पार्टी के चुनाब चेद साइकल के निशान पर चुनाब लड़ेंगे कॉंग्रेश और समाजवादी पार्टी एक बड़ी जीत के लिए एक जुट होकर कद्धे से गंधा बिलाकर साथ खड़ी है इंडिया गठबंदन इस उप्चुनाब में जीत का एक नया अध्याय लिखने जा रहा है इस मयाद से साफ हो गया कि कॉंग्रेश अब उप्चुनाब के लड़ाई से बाहर हो गई है और अगर वो चुनाब लड़ती भी है तो सपा की सिंबल पर ही लड़ेगी ऐसे में कॉंग्रेश का यूप्टी में सियासी वनवास खत्म करने के प्लान खत्म होता दिख रहा है बीजेपीबी कॉंग्रेश पर निशाना साथ रही है कॉंग्रेश पार्टी अब उत्तर प्रदेश में अपने अस्तितों को मिटाने के लिए भी तयार हो चुकी है खिलेश एदव जी ने एलान कर लिया है कि 9 की 9 सीटों पर समाजवादी पार्टी के सिंबल पर चुनाब लड़ा जाएगा कॉंग्रेश के पास अब उत्तर प्रदेश में कुछ बचा हैं नहीं है कॉंग्रेश पार्टी ने सरेंडर भी कर दिया है और संदेश भी साफ है पहले पोस्टर लगा कि 27 में 27 और अब सीट भी नहीं मिलेगी बागेनिंग टेवल पर कॉंग्रेश अपने उमीदों के अनुरूप सीटे हासिल करने में फेल रही और सपा ने उसके लिए सिर्फ और सिर्फ दो सीटे छोड़ी दो और पांच की लड़ाई में सपा और कॉंग्रेश की दोस्ती फस गई दूसरे जो सीटे पार्टी को मिली है उन पर ट्रेक रिकॉर्ड भी काफी ज़ादा उत्साहद जनक नहीं रहा गाज़ेबाद शेरी सीट है और से बीजेपी का गड़ माना जाता है आलिकर की खैर सीट पर भी पिछले चुनावे पार्टी काव में इद्वार पंदरा सो वोट का आक्रावी नहीं चू सका था कॉंग्रेश नेताओं को लगता है कि जब वो बीजेपी से उसके दो मजबूत गड़ में लोहा ले रहे है उनको ऐसी सीट भी मिलने चाहिए थी जहां जीट की संभाव नाई भी हो कॉंग्रेश इसलिए मिर्जापूर की मजबा और प्यागराज की फूलपूर या इसमें से किसी एक सीट के लिए दावेदारी कर रहे थी कॉंग्रेश के लिए बागे गुआ और पीछे खाई वाली सीती है अगर वो दो सीटों पर लड़ती है तो उसे हार का सामना करना पड़ सकता है और अगर नहीं लड़ती है तो पहले से कमजोर संगचन में भी निराशा होगी आखिलेश गटबंदन की बात तो कर रहे हैं लेकिन फूट्प्रिंट पर खेल कर कॉंग्रिस को बैक फूट पर धकेल रहे हैं विरो रेपोर्ट रेपाप्लिक भारत तो देगे उत्तरपरदेश में उपजुनाव में सभी सीटों पर सपा ने साफ कर दिया है कि साइकल के सिंबल पर ही चुना गड़ा जागा ऐसे में बीजेपी लगातार कॉंग्रिस और इंडी गटबंदन को लेकर तंज कस रही है क्या कुछ कह रहे हैं सुनिए कॉंग्रिस पार्टी ने पूरा सरेंडर कर दिया कॉंग्रिस पार्टी अब अपने अस्तितों को मिटाने के लिए तयार है उत्तर प्रदेश में अगर आप एक बार देखोगे जम्मू कश्मीर से लेकर केरला तक कॉंग्रिस 12th मैन पार्टी बन चुकी है हिंडी अलाइंस में कच्चा नीम्बू पार्टी बन चुकी है कोई कॉंग्रिस को सीरिसली नहीं लेता जम्मू कश्मीर में उमर अब्दुल्ला बोलते है भाई एक पद मिलेगा लेना है तो लो पंजाब में इंडी अलाइंस में कॉंग्रिस के लिए में नो स्पेस हर्याना में नो स्पेस अब देख लीजे दिल्दी में नो स्पेस फिर उसके बाद आ जाईए गुजरात में नो स्पेस महराष्टा में नो स्पेस करनाट केरला में नो स्पेस केरला में वायनार्ड के candidate प्रियंका वाड़ा के सामने एक candidate उतारा गया है बंगाल में no space तो Congress जो है अपनी space खोती जा रही है एक समय पर Congress बिताल की तरह विक्रम के कंदे पर चड़कर राजनीती करती थी अब जो allies है वो सब Congress से कह रहे हैं कि हमारे कंदे से उतर जाओ यूप यूप चुनाव के लिए बीजीपी ने जोरी की लिस्ट साथ उमिदवारों के नाम का एलान कटेरी से धर्मराज निशाद घाजीबाद से संजीव शर्वा को टिकेट दिया गया फूपूर से दिपक पटेल को टिकेट यूप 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 चुनाव में सपा के सिंबल पर चुनाव रड़ेंगे इंडी उमिदवार अखिलेश का बयान कहा बात सीट की नहीं जीत की है अखिलेश यादव ने एक्सपर पोस्ट किया लिखा हमने ये ठाना है समिदान अरक्षन सोहार्द बचाना बापू बाबा साहिब ललोहिया के सपने का देश बनाना अखिलेश यादव और राहूल गांधी की फोन पर हुई बात सूत्रों के हवाले से खबर राहूल गांधी ने उत्रप्रदेश में सपा को समर्थन दिया यूपी की सभी सीटों पर सपा लड़ेगी चनाब महराष्टों में सपा को मिलेगी चार सीटे बार्थी जंता पर्टी ने कॉंग्रेस पर साधा निशाना कहा महबद की दुकान नहीं दलाली की दुकान गांधी परिवार को बताया लूट का सबसे बड़ा कारोबारी शेहजाद पुनावाला ने कॉंग्रेस पर साधा निशाना कहा कॉंग्रेस को अब कोई नहीं लेता सीरियसली कॉंग्रेस पर कड़ चुकी है सरेंडर जमु कश्मेर उतर प्रदेश पंजाब और दिली में कॉंग्रेस के लिए नो स्पेस कॉंग्रेस पर दलीतों को अपमान करने का रूप लगाया कहा कि कॉंग्रेस में दलित का कोई सम्मार नहीं राहुल गाधी ढूंगी है कॉंग्रेस का परड़ा साब हो सुका है दलीतों को ओ बाहर में दिखाता है कि हम लोग दलीतों का साध है अंदर में दलीतों को अपमान किया जाता है एजे थार्ड क्लास सिटिजन ट्रीट कर किया जाता है दली बीजेपी अध्याक शुवरेंदर सजदेवा ने यमुना में लगाई डुकी जमो कश्मीर के त्राल में आतंकी हमला आतंकियों ने एक गैर कश्मीरी को बनाया निशाना हमले में गंभी रुप से घायल उतरपरदीश क्या रहने बाला है शुभभम यूपी करेने वाला पता है जा रहा घायर शेक्स आतंकी अमने की बाद सुरक्षबलों ने पूरे अलाके की गेरा बंदी की आतंकी की तराश में सुरक्षबल जुटे सल्मान खान से पांच करोड की फिरोती मांगने वाले आरोपी को पुलिस ने जारखंड से गिरफतार किया हल्प लाइन नमबर पर लॉरेंस के नाम से मांगी थी फिरोती बाद में उसी हल्प लाइन नमबर पर माफी मांगी थी चक्रवाती तुफान को लेकर मौसम विभार का नुमान कहा ओडिशा तट से ठकराएगा तुफान दाना से बचने के लिए तैयारी की गई बैंगलरू में लिफ्ट लगाने के लिए खोदे गए गढ़े में गरने से पांच साल की बच्ची की मौत परिजनों ने मातम का पच्चा बारिश की वज़ा से गढ़े में गर गया था पान यूपी के जानपूर में टोल प्लाजा पर धबंगो का उतपात देखने को मेरा टोल टैक्स को लेकर जमकर बवाल मारपीट मारपीट का वीडियो सोचल मीडिया पर तेजी की साथ हो रहा वाया उत्रप्रदेश के फिरोजबाद में घर के बाहर सो रहे यूवक पर बियर की बोतल से हमला गंभी रूप से घायल हुआ यूवक पीडित यूवक ने पुलिस थाने में दर्च कराई शुकाया थे मारपीट की शेहडोल में तेंदुए से मस्ती पड़ी भारी पिकनिक बना रहे लोगों पर तेंदुए ने हमला किया खौफ़नाक मंजर क्यामरे में क्या क्या किया यूवे में दिखा बवंडर भयानक तस्वीर आई सांगे फिलाल अबेता किसी तरह के नुकसान की कोई खबर नहीं तुफान को लेकर अलार्ट मोर पर सब्सक्राइब फिलिबीन्स में एक शक्स ने सूजबूज से बचाई अपनी जान बाड़ के पानी से बचने के लिए तार की पेड़ पर चड़ा था शक्स सोचल मीडिया पर वाइरल हुआ वीडियो